Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life आज के हमारी रोचक उप्योगी जानकारी है दो खटे मसालों की विशय में जो दो अलग भागवालिक शेत्रों में अधिक प्रशलित हैं आज हम जानेंगे डिफ्रेंस बेट्विन अमचूर और सूमक आज सबसे पहले ये अमचूर ये कच्चे आम जिनको कैरी भी कहा जाता है का सूखा और पिसा रूप है अमचूर अलग अलग ब्रैंड में लगबग पूरे देश भर में उपलब्ध हैं चाट मसाला, पकोडे और अनेक स्टीट फूड्स में इनका उप्योग किया जाता है आज दूसरा है ये दरदरा सा लाल कलर का पौडर सुमक ये सुमक जो मद्धी पूर्वी एशिया ये मिडल एस्टन कंट्रीज में बहुत अधिक प्रशलित है ये रस्क और एरिया नामक छोटे पेड की बेरियों जैसे फलो का सूखा और पिसा रूप है आज इस सुमक का उप्योग मिडल एस्टन और मेडिटरेनियन देशों में हो रहा है वहाँ ये सलाद की ड्रेसिंग और मासाहार को मैरिनेट करने में अधिक उप्योग होता है यहाँ पर ये डिपार्टमेंटल स्टोर और ओनलाइन स्टोर्स में आसानी से उपलब्ध है और इसके 50 ग्राम का मूले 1500 रुपे से श्रू हो जाता है ये हैं अमचूर जिसके खट्टे पन को सभी जानते हैं और दूसी तरफ ये सुम्मेक जिसका स्वाद अमचूर से थोड़ा कम खट्टा होता है इसके स्वाद में अनार दाने की तरह वुडिनस पाई जाती है यदि आपको सुम्मेक के विकल्प के लिए किसी भारतिय मसाले का उप्योग करना है तो आप अनार दाने ये कोकम का उप्योग कर सकते हैं अमचूर के अतरिक भारत के दक्षन में इमली और पंजाब में अनार दाने का प्रचलन है इनके अतरिक देज भर के विबिन शेत्रों में स्थानिय तोर पर अनेक खटे फलो ये सबजियां तथा मसालों का उप्योग भोजन में होता है जिसके लिए आप हमारे पिछले वीडियो देख सकते हैं और हम आशा करते हैं आज की हमारी ये अमचूर और सुमेक की ये जलक आपकी एव्रिडे लाइफ में जरूर उप्योगी रहेगी थैंक्स वाचिंग एन कीप इंजॉइंग आर एव्रिडे लाइफ